IP university के एंट्रेंस एग्जाम्स की कंप्लीट डेट शीट आउट हो चुकी है। ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ अप्रैल से स्टूडेंट्स के एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं और स्टूडेंट आज की डेट में परेशान है कि भाई इतने कम समय में अपने एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कैसे करें, क्या एग्जाम जल्दी हो रहा है, क्या एग्जाम डिले हो सकता है। तो ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स के माइंड में क्वेश्चंस भी आ रहे हैं। तो देखिए, एग्जाम को लेकर कोई डेट आना कोई बड़ी बात नहीं है। जब IP university के ब्रोशर्स आए थे इनिशियली, वहाँ पर ये चीज़ साफ साफ मैंशन कर दी गई थी कि भाई ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ अप्रैल से लेकर फिफ्टींथ ऑफ मई के बीच में आप लोगों के एग्जाम कंडक्ट कराए जाएंगे और उसी के अकॉर्डिंग प्रॉपर डेट शीट आप लोगों को मिल चुकी है। अब हमारे पास जो आज की डेट में डेट शीट है उसके अकॉर्डिंग हमें कैसे अपनी एंट्रेंस एग्जाम की preparation करनी है, क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, क्या इंपॉर्टेंट टिप्स है, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। तो बिना टाइम वेस्ट करे जल्दी स्टार्ट करते हैं हमारा ये वीडियो। तो पहले मैं आप लोगों को भाई एक बार शेड्यूल दिखा देता हूँ। आप लोगों का जो एग्जाम का शेड्यूल है वो कुछ इस तरीके से आया है, जिसमें आपका पहला ही एग्जाम जो है सत्ताईस अप्रैल को है एमबीए का। देन उसके बाद धीरे धीरे करके आपके ऐसे एग्जाम चलेंगे बारह मई तक। ये शेड्यूल आ चुका है आप लोगों का। तो अगर हम डेज कैलकुलेट करते हैं तो जिसका एग्जाम ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ अप्रैल को पड़ रहा है तो उसके बाद मात्र सात दिन है अपने एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करने के लिए। जिसका एग्जाम चार को पड़ रहा है भाई उसके पास दस दिन हो जाएंगे, और जो स्टूडेंट दे रहे हैं बारह मई को उसके पास पड़ते हैं आज की डेट में बीस से बाईस दिन अपने एंट्रेंस एग्जाम की preparation के लिए। अब ये ट्वेंटी टू डेज के अंदर अपने एंट्रेंस एग्जाम की preparation कैसे करेंगे उसके बारे में आज हम बात करते हैं। तो देखिए, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था पहले कि भाई एग्जाम का पैटर्न आप लोगों को अच्छे से एक बार गो थ्रू कर लेना जरूरी होता है। तो ये है एग्जाम का पैटर्न, जो कि सभी कोर्सेज का एंट्रेंस एग्जाम का पैटर्न IP university के इंफॉर्मेशन बुलेटिन के अंदर दिया हुआ है। और जब हम देखते हैं इनके एंट्रेंस एग्जाम के पैटर्न के बारे में तो मोस्टली आप लोगों को तीन चीज़ें कॉमन देखने को मिलेगी हर एक एग्जाम के अंदर। हम साइंस के कोर्सेज को अलग कर दें अगर, तो बाकी के जितने भी कोर्सेज हैं सबके अंदर आपको language comprehension, GK and reasoning तो एक कॉमन सेक्शन देखने को मिलेगा ही मिलेगा। लेकिन बाकी जो एक सेक्शन अलग हो जाता है, जैसे in terms of BBA there is a BBA business aptitude, in terms of BJMC it's media aptitude, इस तरीके से इन्होंने सेक्शंस को अलग करा हुआ है। जैसे बीसी के एग्जाम में कंप्यूटर फंडामेंटल्स है। अब हर एक का एक सेक्शन अलग हो जाता है, आपको उसके लिए अलग से टाइम भी डिवोट करना पड़ेगा। तो बात करते हैं किस तरीके से तैयारी आप लोगों की होनी चाहिए। फाइन, तो सबसे पहला पॉइंट होता है understanding the section and weightage. जैसे कि मैंने भी आपको अपने स्क्रीन पर दिखाया था कि भाई देखो हर एक एग्जाम का अलग अलग वेटेज है और कई सारे ऐसे एग्जाम्स हैं जिसके अंदर भाई आप लोगों को देखने को मिलेगा मैथ्स हो गया जैसे कि थर्टी परसेंट आ रहा है, और दूसरा सेक्शन हो गया हमारा कंप्यूटर फंडामेंटल का, बीसीए के बारे में बात करें तो थर्टी परसेंट आ रहा है। तो यहाँ पे ये चीज़ भी मैटर करती है कि भाई अगर आपका कोई सेक्शन ऐसा जिसके अंदर वेटेज कम है, क्वेश्चंस कम आ रहे हैं, तो आप उसको लेस टाइम डिवोट करेंगे, और जिसमें आप लोगों के क्वेश्चन ज़्यादा आ रहे हैं उसको आप ज़्यादा टाइम डिवोट करेंगे, क्योंकि वहाँ पे आपकी प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है एक अच्छा एक स्कोर निकालने की। और जब हम बात करते हैं कि भाई एंट्रेंस एग्जाम क्या मुश्किल होगा, तो देखिए यार जितना मुश्किल आपके लिए उतना ही हर एक स्टूडेंट के लिए ये एग्जाम उतना डिफिकल्ट होने वाला है, क्योंकि ये सारी चीज़ें आप लोगों ने अपने क्लास ट्वेल्थ में नहीं पढ़ी है। जब हम बात करते हैं एप्टीट्यूड टेस्ट की, तो एप्टीट्यूड टेस्ट सबके लिए कॉमन होता है। अब जिस स्टूडेंट ने ज़्यादा उसको टाइम दिया प्रिपेयर करने के लिए, वो स्टूडेंट ज़्यादा अच्छे से उसके अंदर अपना एग्जाम के अंदर स्कोर कर सकता है। तो you have to understand the section and weightage, जैसे कि मैंने आपको ब्रोशर का दिखाया था, वो एक बार गो थ्रू जरूर कर लेना आप किसी भी कोर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं।
अब बात कर लेते हैं भाई एग्जाम हमारा ऑनलाइन हो रहा है और ऑफलाइन हो रहा है। तो यहाँ पे अभी IP university ने पूरी क्लैरिटी नहीं दी है इस चीज़ को लेकर, बट उन्होंने अपने इन्फॉर्मेशन बुलेटिन के अंदर ये चीज़ जरूर मेंशन करी कि हम एग्जाम को ऑनलाइन भी ले सकते हैं और ऑफलाइन भी ले सकते हैं। That totally depends upon the number of registration. But मैं एग्जाम मान के चल रहा हूँ आप लोगों का ऑफलाइन ही होने वाला है। तो ऑफलाइन एग्जाम के अंदर आप लोगों को मिलने वाली है ओ एम आर की शीट, जिसके अंदर आप लोगों को हर एक करेक्ट आंसर पे जो है अपना एक सर्कल करना होता है। अब ओ एम आर शीट है तो भाई कहीं ना कहीं स्टूडेंट को एक रिलैक्सेशन मिल जाती है। यहाँ पे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के अंदर क्या होता है, स्टूडेंट थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाता है, थोड़ा सा नर्वस हो जाता है एग्जाम को लेके, क्योंकि वहाँ पे भाई आपके सामने टाइम भी चलता रहता है, टिक टिक टिक, और क्वेश्चंस कोई गलत अटैम्प्ट ना हो जाए, कहीं गलती से सेव ना हो जाए, तो ये चीज़ यहाँ पे रहती है। बस बाकी यहाँ पे भी आप लोगों को यही रहता है कि भाई कोई गलत ऑप्शन को मैं सर्कल ना कर दूँ। तो पहले आप लोग अपनी जो एक रफ शीट आप लोगों को वहाँ पे मिलेगी एग्जाम के अंदर, वहाँ पे अपना एक सर्कल अलग से उस शीट पर आप कर सकते हैं, बाद में आप फेयर वर्क कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से भी आप लेके चल सकते हैं चीज़ों को। एग्जाम आप लोगों का ऑफलाइन होने वाला है तो उसके अकॉर्डिंग आप लोगों को अपने एग्जाम की प्रैक्टिस करना ज़रूरी है। और एग्जाम को अगर अच्छे से क्रैक करना है तो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट की क्या होता है, वो होता है आप लोगों का प्रैक्टिस मॉक्स। अगर आप मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो तो भाई आप लोग एक्सपेक्ट मत करना कि आप ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे स्पीड के साथ। आप बस क्वेश्चंस को अटैम्प्ट देने जा रहे हो। जैसे कि एक बहुत सारे स्टूडेंट गलतियाँ क्या करते हैं, सोचते हैं कि यार अभी इस बार एक एग्जाम अटैम्प्ट कर लेता हूँ, नेक्स्ट टाइम अच्छे से इसकी तैयारी करूँगा। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं कि मैं ऐसे ही उठ के चला गया था एग्जाम देने के लिए, और इस साल भी हमारे पास बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे थे जो ड्रॉपर हैं और वो बोलते हैं कि सर हमने उस टाइम पर तैयारी नहीं करके गए थे, इस बार हम तैयारी करके जा रहे हैं। तैयारी कुछ भी नहीं है, बस वो नंबर ऑफ क्वेश्चंस को अटैम्प्ट करने का टाइम ड्यूरेशन है, यानी कि प्रैक्टिस आपकी कितनी है। एक स्टूडेंट मेरे से बोलता है कि सर आ, मैंने है ना पढ़ तो सब कुछ लिया है, बट मैं क्वेश्चन करने बैठता हूँ तो मेरे को लगता है कि भाई दस से पंद्रह मिनट एक क्वेश्चन पर जा रहे हैं मेरे क्वांट्स के। अब वो क्यों जा रहे हैं? क्योंकि उसकी स्पीड नहीं बढ़ी, उसने क्वेश्चन तो सॉल्व करे लेकिन स्पीड नहीं बढ़ी। अब प्रैक्टिस जब तक नहीं करोगे मॉक्स की, आप लोग बिल्कुल भी उसको क्वेश्चन को नहीं क्रैक कर पाओगे कम टाइम ड्यूरेशन के अंदर। It's all about the time duration. जैसे कि एक एग्जाम ड्यूरेशन के बारे में बात करें तो ढाई घंटे का एग्जाम है, आपको यहाँ पे सौ क्वेश्चन मिल रहे हैं। अब इसमें से आपको मिलता है ढाई को ढाई मिनट पर क्वेश्चन मिल रहा है। कोई क्वेश्चन ऐसा होगा जो आपका एक मिनट में भी हो जाएगा, एक क्वेश्चन ऐसा होगा आपका जो ट्वेंटी से थर्टी सेकंड में भी सॉल्व हो जाएगा, और एक क्वेश्चन ही ऐसा होगा जो आपके दस से पंद्रह मिनट ले जाएगा, है ना। तो अगर आप इस टाइम ड्यूरेशन को कम कर देते हो तो आप विद इन अ टाइम लिमिट अपने पूरे एग्जाम को भी खत्म कर पाएंगे। तो प्रैक्टिस मॉक टेस्ट जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। Work on your strength and weak sections, यानी कि मैं बात करूँ भाई कई सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं आज की डेट में जिसका इंग्लिश काफ़ी स्ट्रांग होगा, है ना, बोलेंगे भाई इंग्लिश तो हमें बिल्कुल ऐसा लगता है कि वो लॉलीपॉप है हमारे लिए, कोई बहुत ही आसान है हमारे लिए, तो हम उसको आसानी से क्रैक कर लेंगे। स्टूडेंट अटकते हैं इसमें रीजनिंग में, क्वांट्स में, और जीके को भी स्टूडेंट ज़्यादा मुश्किल नहीं समझ के चलता है। तो ये जो दो सेक्शन आ रहे हैं, अगर आप इनके ऊपर अभी का, काम कर रहे हो, अच्छे से काम कर रहे हो, तो वो आपको ज़्यादा बेनिफिट देने वाला है अपकमिंग टाइम के अंदर। यानी कि अगर आपके वो सेक्शन जिसमें आपकी होल्ड कम है, जिसमें आपको लगता है कि भाई मैंने कम पढ़ा है, मेरे को कम नॉलेज उसके बारे में, अगर आप उनके ऊपर मेहनत कर रहे हो, अपनी वीकनेस में मेहनत कर रहे हो, तो आप लोगों को डेफिनेटली एग्जाम में हेल्प होने वाली है। चलो ये तो हो गई बात अच्छी। अब यहाँ पे क्या होता है, कई बार हमें क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के अंदर भी ध्यान देना पड़ता है। जैसे कि हमारे सामने क्वेश्चन पेपर आ गया है ना, क्वेश्चन पेपर आएगा हमारे सामने, तो क्वेश्चन पेपर जब सामने आएगा तो बहुत सारे स्टूडेंट क्या करेंगे, फटाफट से क्वेश्चन पेपर उठा के खोलना शुरू कर देंगे, देखना शुरू कर देंगे। मैं बोलूँगा भाई देखना शुरू मत करो, आप बिल्कुल स्टार्टिंग से अपने क्वेश्चन को करना शुरू करो, क्योंकि कई बार क्या होता है कि अगर हम पूरा क्वेश्चन पेपर खोल के देख लेंगे और कुछ ऐसे क्वेश्चन हमने देख ले जो कि हमें नहीं आते, तो वो हमको नेगेटिव कर देते हैं एग्जाम को लेके, और हम सोचते हैं कि यार हमें आते हुए क्वेश्चन भी ऐसा लगेगा करते हुए टाइम, यार वो मेरे को नहीं आता वो वाला क्वेश्चन, ये तो मैं कर रहा हूँ, वो वाला क्वेश्चन मेरे को नहीं आएगा। तो इतना हमें आगे बढ़ना ही नहीं है। हमें क्या करना है कि भाई जो जहाँ से हमारा क्वेश्चन पेपर स्टार्ट हो रहा है उसको एक सीरीज़ में लेके चलेंगे, तो पीछे से लेते हुए आओ या तो आगे से उसको कंटिन्यू करते हुए चलो। आपको अपनी वीकनेस पे काम करना ही पड़ेगा। आज की डेट में अगर आपने तैयारी शुरू नहीं करी है तो सबसे पहले वीक पार्ट्स को ढूंढना शुरू करो, नहीं तो आप लोगों को भैया ईजी वाले के चक्कर में आप लोगों को अपने वीक पार्ट पर बिल्कुल भी मेहनत नहीं करके जाओगे अपने एग्जाम के अंदर। और आप लोगों की वीकनेस को अच्छे से जो हम पकड़ते हैं अपने ऑनलाइन कोर्सेज के अंदर, तो जो स्टूडेंट हमारे साथ ऑनलाइन कोर्सेज में जुड़े हुए हैं उन सभी के लिए स्पेशल अनाउंसमेंट है कि भाई हमारा क्रैश कोर्स चल रहा है और मात्र पंद्रह दिन के अंदर भी आप लोगों को अच्छा खासा रिवीजन हो जाएगा। इसमें आज तक हमने जितनी भी क्लासेस ली है सारी क्लासेस यहाँ पे ऑन रिकॉर्ड आपके पास अवेलेबल है। अगर बारह घंटे में से अगर आप पाँच घंटे भी क्लासेस को अटेंड कर रहे हैं, कहीं ना कहीं आपके सबकॉन्शियस माइंड के अंदर बहुत सारी चीज़ें चली जाएंगी जो कि आपको एग्जाम में क्वेश्चन अटैम्प्ट करने में काफ़ी हेल्प करने वाली है। तो आप बीसी के एंट्रेंस एग्जाम की preparation कर रहे हो तो कोर्स को आप आज ही ज्वाइन कर लीजिए, एक भी दिन का आपको डिले नहीं करना है। स्टूडेंट आज की डेट में भी कोर्सेज को ज्वाइन कर रहे हैं और एग्जाम से एक दिन पहले भी ज्वाइन करते हैं, लेकिन स्टूडेंट जो पहले ज्वाइन कर रहे हैं उनको ज़्यादा बेनिफिट मिल रहा है ना, उनके पास टाइम ड्यूरेशन ज़्यादा मिल जाता है तैयारी करने के लिए। तो यहाँ पे देखिए C U T, I P U C T, B B A, Jamia Millia Islamia university का भी क्रैश कोर्स अवेलेबल है। बी एड के लिए ट्रिपल नाइन का कोर्स है, BJMC के लिए ट्रिपल नाइन है, C U T plus I P U C T के अंदर आपको सी यू टी के भी एंट्रेंस एग्जाम की preparation करा रहे हैं। तो इन कोर्सेज में आप अभी एनरोल करके ipu cet के सभी कोर्सेज के अंदर हमारे साथ जो है जुड़ सकते हैं। आपको करना क्या है, डाउनलोड करनी है Higher Education की Application, जिसमें हम आपको कंप्लीट क्रैश कोर्स ऑफर कर रहे हैं। अब यहाँ पे आ जाता है एक स्टूडेंट है, बोलता है कि सर मैंने तो ना दो से ज़्यादा कोर्सेज ले रखे हैं अपने ipu cet के एग्जाम के अंदर, दो कोर्सेज है, BBA है और BCA दोनों ही दे रहा हूँ मैं तो। अब मैं यहाँ पे क्या कैसे अपनी तैयारी करूँ, तो आप लोगों को करना क्या है, अपने सेक्शंस को भैया अलग कर लेना है। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था वीडियो के कि भाई तीन सेक्शन तो ऐसे हैं जो कि आप लोगों के ऑलमोस्ट सेम है हर एक कोर्स के अंदर। तो जो सेक्शन डिफरेंट है आपको उसके लिए थोड़ा सा टाइम बस अलग से डिवोट करना पड़ेगा और वो इंपॉर्टेंट भी है। अगर आप भाई दो कोर्सेज को लेकर चल रहे हो, मैंने तो बहुत टाइम ये देखा है कि स्टूडेंट जिस कोर्स में कम इंटरेस्ट दिखाते हैं उनमें उनका अच्छा स्कोर आ जाता है, है ना, और जिस कोर्स में वो इंटरेस्टेड थे उसमें उनका अच्छा रैंक नहीं आ पाता। तो आप लोगों को भाई ये तो डिपेंड करेगा कि आप जिस कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हो उसके सेक्शन जो डिफर डिफर कर रहे हैं उसमें कितनी मेहनत आपने करी है, है ना। जैसे कि बात करूँ भाई बीसीए का है, उसमें आ रहा है आप लोगों का कंप्यूटर फंडामेंटल, मैथमेटिक्स आ रहा है, तो स्टूडेंट यहाँ पे ज़्यादा मेहनत नहीं कर पाता। बीबीए के अंदर आ रहा है एक बिजनेस एप्टीट्यूड, एक सिंगल सेक्शन ऐसा है जो आप लोगों को अच्छे मार्क्स दिला सकता है, है ना। तो यहाँ पे स्टूडेंट अच्छे स्कोर कर जाते हैं अपने। तो आप लोग अगर मल्टीपल कोर्सेज में अप्लाई कर रहे हो तो आपको अपनी सबसे पहले तो प्रायोरिटी सेट करनी पड़ेगी, आप किस कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हो और उसके पैटर्न को आपको ज़्यादा टाइम देना है, और जो सेक्शन डिफर कर रहा है उसको आप पार्शली बाद में टाइम दे सकते हैं। मेरा कहने का मतलब ये है।
बात करें अगर टारगेट्स के बारे में तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि भाई सेट शॉर्ट टारगेट्स। अगर हम लंबे टारगेट्स लेके चल रहे हैं, जैसे कि आज मैं पढ़ूंगा, मैं आज तीन चैप्टर ख़त्म कर दूंगा और वो चैप्टर ख़त्म नहीं होते, अगर नहीं होते तो स्टूडेंट हो जाता है नेगेटिव, चल छोड़ना यार अब लास्ट में ही पढ़ेंगे, एक हफ्ते पहले ही पढ़ लेंगे अपना, पाँच दिन पहले ही पढ़ लेंगे अपना। अब यहाँ पे हमने शॉर्ट टारगेट सेट नहीं करे। अगर मैं बोलूँ कि भाई आज मैं एक चैप्टर रीजनिंग का करूँगा करूँगा अच्छे से, एक चैप्टर मैं क्वांट्स का करूँगा करूँगा अच्छे से, तो ये आप इसको क्रिस्टल क्लियर लेके चल रहे हो। मतलब कहने का मतलब ये है कंप्लीट करना ज़रूरी होता है। अगर आप उसको हाफ में छोड़ के जा रहे हो तो वो आपको नेगेटिविटी देगा ही देगा। शॉर्ट टारगेट्स, ताकि आप छोटा छोटा पढ़ो, टुकड़ों में पढ़ो, लेकिन वो पढ़ो बहुत अच्छी तरीके से, जो कि आपको पॉजिटिविटी भी देता है। आप लोगों को अपनी स्पीड एंड एक्यूरेसी पे वर्क करना है, जिसका एक ही तरीका है, वो है मॉक टेस्ट। अगर आप मॉक टेस्ट नहीं लगा रहे हो तो आप लोग नहीं कर पाओगे एग्जाम को विद इन अ टाइम ड्यूरेशन और एक्यूरेसी के साथ। अब एक्यूरेसी क्या होती है, देखो एग्जाम ख़त्म करके आना बड़ी बात नहीं है, लेकिन एग्जाम को सही तरीके से ख़त्म करके आना बहुत बड़ी बात है। यानी कि अगर आप सोच रहे हो मेरे को सारे क्वेश्चन अटैम्प्ट करके आने, वही मेरी एक टास्क थी, that is not your exam. आपका पर्पस होना चाहिए कि मैं स्पीड में करूं और एक्यूरेट आंसर दूं, यानी कि मेरे ब्लंडर्स ना हो। अगर मैं सौ क्वेश्चन में आंसर करके आ रहा हूं तो मेरे उसमें से पचहत्तर क्वेश्चन सही होने चाहिए। मेरा ये पर्पस नहीं है कि मेरा सारे के सारे जो है सही होना हो, मैं तो सारे के सारे अटैम्प्ट करके आऊँगा, क्योंकि यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग भी है। अगर नेगेटिव मार्किंग भाई अवॉइड करनी है तो आप लोगों को प्रैक्टिस करनी ही पड़ेगी। अब आगे बात कर लेते हैं, 50% is reading, 50% is practice. अगर आप ये सोच के चल रहे हो सिर्फ रीडिंग रीडिंग करके जाओ, रीडिंग रीडिंग करके जाओ, तो आपको एग्जाम में मज़ा नहीं आएगा। आपको करना क्या है, जितना पढ़ते हो उतना ही प्रैक्टिस करना, जितना पढ़ते हो उतना प्रैक्टिस करते हो। हाँ, हालांकि मैं जानता हूँ भाई कि भाई देखो जीके एक ऐसा सेक्शन है जिसके अंदर प्रैक्टिस आप क्या ही करोगे, है ना, जितना कम पढ़ो, जितना पढ़ो जितना कम है। लेकिन रीजनिंग, एक क्वांट्स, इवन इंग्लिश के भी क्वेश्चन आंसर अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हो तो ये आपको हेल्प करेंगे, बहुत हेल्प करेंगे। वोकैबुलरी तो एक ऐसा सेक्शन है तो देखो जिसको अनलिमिटेड है पढ़ने के लिए, लेकिन जहाँ पे आपको रूल्स के बारे में अच्छे से पता है, सेंटेंस करेक्शन के बारे में आपको पता है, तो आप कितने भी क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो आप। Reasoning, quants, it's all calculations, तो आपको यहाँ पे थोड़ी सी मेहनत ज़्यादा करने की ज़रूरत पड़ जाती है और आप एक अच्छा रैंक लेके आ सकते हो अगर आप इन दो सेक्शन पे ही पर्टिकुलरली वर्क कर रहे हो तो। आगे के बारे में बात कर लेते हैं भाई कि एग्जाम के लिए हमारे पास टाइम कम है, पंद्रह हमारे पास दिन बचे हैं। मैं तो यही बोलूँगा कि भाई देखो लास्ट मोमेंट तक कोई भी नहीं पढ़ता, बारह मई को ही आपका एग्जाम पड़ रहा है तो आप एंड मोमेंट तक तो एग्जाम के लिए नहीं पढ़ोगे। मैं बोल रहा हूँ पंद्रह दिन है हमारे पास, अगर लेकिन हम पंद्रह दिन दिन और रात एक कर दें, आप समझ सकते हो ये तीस दिन बन जाते हैं। अगर आपने पंद्रह दिन मेहनत करी दिन और रात, आपका हंड्रेड परसेंट एक अच्छे कॉलेज में, IP university के टॉप कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा। थिंग इज़ दिस कि बहुत सारे स्टूडेंट आज की डेट में भी नहीं जाग रहे हैं, पता नहीं किस चक्कर में नहीं जाग रहे हैं। वो इसलिए नहीं जाग रहे कि उनको लग रहा है हम आ, कोई एक अलग एंट्रेंस एग्जाम दे देंगे, CUET का एग्जाम दे देंगे। मार्क कर लो इस चीज़ को, ipu CET 365 डेज के बाद ही होने वाला है। अब जो आप दोगे एग्जाम अपना, कब दोगे? 12 मई को दे रहे हो, आपका एग्जाम 365 दिन के बाद ही होगा। तो बढ़िया से मेहनत करो, बहुत ही कम टाइम है, एग्जाम आपका बहुत अच्छा हो जाएगा। सो आई होप ये वीडियो आप लोगों को इन्फॉर्मेटिव लगेगी, यूजफुल लगेगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके की एजुकेशन कंटेंट के साथ। Bye bye, take care, thank you so much.